पहले लोकदल, फिर जनता दल, फिर बीएसपी, फिर बीजेपी, उसके बाद समाजवादी पार्टी और अब आरएसएसपी। यह है swami prasad maurya का अब तक का सियासी सफर। इस सफर के दौरान वो बीएसपी से कई बार और बीजेपी से एक बार विधायक रहे हैं। swami prasad maurya रहने वाले तो हैं प्रतापगढ़ के, लेकिन वो कभी प्रतापगढ़ में राजनीति नहीं कर पाए। उनका जन्म उन्नीस सौ चौवन में 2 जनवरी को प्रतापगढ़ जिले के चकवड़ गांव में हुआ था, लेकिन चुनाव लड़ने के लिए उन्होंने रायबरेली को चुना। रायबरेली की जो सीट आज ऊंचाहार के नाम से जानी जाती है, वो 2012 से पहले डलमऊ सीट के नाम से जानी जाती थी। एक रिपोर्ट के मुताबिक swami prasad maurya को डलमऊ सीट पर चुनाव लड़ने में मदद करने वाले व्यक्ति का नाम था रामनाथ सेठ। कहा जाता है कि स्वामी प्रसाद को चुनाव लड़ने के लिए रामनाथ सेठ ने आर्थिक मदद दी और साथ-साथ जाति के वोटों को एक करने में भी मदद की। इस दौरान वो लोकदल से लेकर जनता दल तक अलग-अलग दलों से कई बार चुनाव लड़े, लेकिन जीत नहीं पाए। इसके बाद जब उन्होंने देखा कि बिना किसी मजबूत पार्टी की मदद के वो यूपी की राजनीति में आगे नहीं बढ़ सकते हैं, तो उन्होंने मायावती की बीएसपी से जुड़ने का फैसला किया। मायावती की शरण में जाने के बाद ही मौर्य की असली राजनीति शुरू हुई, वरना उससे पहले तो वो एक विधानसभा सीट जीतने के लिए भी तरस रहे थे। मायावती और बीएसपी का वोट बेस मिलने के बाद मौर्य को विधानसभा चुनाव में पहली जीत नसीब हुई। उन्नीस सौ छियानवे में मौर्य पहली बार डलमऊ सीट से विधायक बने और दोबारा दो हज़ार दो में इसी सीट से जीतकर फिर विधानसभा पहुंचे। इस दौरान मौर्य बीजेपी के समर्थन से बनी बीएसपी की सरकार में मंत्री भी रहे। साल दो हज़ार सात के विधानसभा चुनाव में बीएसपी ने अपनी सवर्ण विरोधी छवि से बाहर निकलते हुए दलित ब्राह्मण भाईचारे के साथ सोशल इंजीनियरिंग का एक नया फॉर्मूला अपनाया। इसी वजह से इस चुनाव में बीएसपी को पूर्ण बहुमत हासिल हुआ। हालांकि दो हज़ार सात में बसपा की लहर के बावजूद मौर्य डलमऊ विधानसभा सीट से खुद अपना चुनाव हार गए और सिर्फ हारे नहीं बल्कि डलमऊ सीट पर वो कांग्रेस और सपा के उम्मीदवारों के बाद तीसरे नंबर पर पहुंच गए। लेकिन यह भी ध्यान रखने वाली बात है कि मायावती ने मौर्य के हारने के बाद भी उन्हें अपनी कैबिनेट में मंत्री बनाया। साथ ही मौर्य को डलमऊ से हटाकर कुशीनगर की पडरौना सीट से उपचुनाव लड़कर विधानसभा पहुंचने का मौका दिया। उसके बाद दो हज़ार बारह और दो हज़ार सत्रह का विधानसभा चुनाव मौर्य ने पडरौना सीट से ही दो अलग-अलग पार्टियों की मदद से लड़कर जीता। दो हज़ार बारह में वो बीएसपी के टिकट पर लड़े थे, लेकिन जब बीएसपी की सरकार नहीं बनी तो दो हज़ार सोलह में वो बीजेपी में शामिल हो गए और दो हज़ार सत्रह में बीजेपी के टिकट पर पडरौना से ही चुनाव लड़कर जीते।
एक रिपोर्ट में कहा गया है कि बीएसपी में जैसे जैसे सतीश मिश्रा जैसे ब्राह्मण नेता का कद बढ़ रहा था, वैसे वैसे मौर्य को बीएसपी से चिढ़ होने लगी थी। साल 2016 के आखिर में स्वामी प्रसाद मौर्य का मायावती से मतभेद हुआ, जिसके बाद उन्होंने बीएसपी छोड़ दी। पार्टी छोड़ते हुए उन्होंने मायावती पर टिकट बेचने को लेकर कई गंभीर आरोप लगाए थे। स्वामी प्रसाद मौर्य ने उस समय कहा था कि बहुजन समाज पार्टी नीलामी का बाजार बन चुकी है। मौर्य ने सवाल उठाया था कि एक एक सीट पर कितनी कितनी बार टिकट बेचा जाएगा, टिकट नीलाम किया जाएगा। स्वामी प्रसाद मौर्य की बगावत पर तब बीएसपी प्रमुख मायावती ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि मौर्य ने बीएसपी को छोड़कर पार्टी के ऊपर बहुत बड़ा उपकार किया है, वरना कुछ दिनों के अंदर ही पार्टी इनको बाहर का रास्ता दिखाने वाली थी, यानी इनको बीएसपी से निकालने वाली थी। दल बदल करने के दौरान भी मौर्य की नज़र अपनी पुरानी डलमऊ सीट पर बनी रही, जिस पर वो उन्नीस सौ छियानवे और 2002 में जीते थे। 2012 के चुनाव तक डलमऊ सीट का नाम ऊंचाहार विधानसभा सीट हो चुका था। 2012 और 2017 के चुनावों में मौर्य जिस भी पार्टी में रहे वो ऊंचाहार विधानसभा सीट से अपने बेटे उत्कृष्ट मौर्य को टिकट दिलवाने में कामयाब रहे। 2012 में उत्कृष्ट बीएसपी के टिकट पर लड़े, 2017 में बीजेपी के टिकट पर लड़े, लेकिन दोनों बार हार गए। उत्कृष्ट को दोनों बार सपा की ओर से ब्राह्मण चेहरे मनोज कुमार पांडे ने मात दी। दूसरी तरफ मौर्य की बेटी संघमित्रा मौर्य को भी मायावती ने 2012 में एटा की अलीगंज सीट से विधानसभा चुनाव लड़ने का मौका दिया था, लेकिन वो भी जीत नहीं पाई थी। हालांकि 2016 में बीजेपी में आने के बाद स्वामी प्रसाद अपनी बेटी संघमित्रा मौर्य को 2019 में मोदी लहर में बदायूं से संसद भेजने में कामयाब हो चुके थे। हालांकि 2022 तक स्वामी प्रसाद मौर्य का राजनीतिक पर्यटन अपने लगभग आखिरी पड़ाव तक पहुंच चुका था। बीजेपी को जमीनी कार्यकर्ताओं से फीडबैक मिल चुका था कि ऊंचाहार से लगातार दो बार चुनाव हार चुका स्वामी प्रसाद का बेटा तीसरी बार भी चुनाव हारने जा रहा है। बीजेपी का यह भी तर्क था कि 2022 के चुनाव से पहले मौर्य बीजेपी सरकार में कैबिनेट मंत्री थे, उनकी बेटी बीजेपी की सांसद थी। ऐसे में उनके बेटे को फिर से चुनाव लड़ाना एक ही परिवार को जरूरत से ज्यादा अहमियत देना था, जिसका संदेश पूरी पार्टी में गलत जाता। कई रिपोर्ट बताती हैं कि 2022 में बीजेपी को यह भी पता था कि पडरौना में खुद स्वामी प्रसाद मौर्य की हालत भी खराब है और वो चुनाव नहीं जीतने वाले। इसीलिए बीजेपी की ओर से मौर्य को सुझाव दिया गया कि वो अपनी पडरौना सीट को बदल लें और किसी और सीट से चुनाव लड़ें। लेकिन स्वामी प्रसाद तो स्वामी प्रसाद ठहरे, वो कहां मानने वाले थे। वो तो खुद को राष्ट्रीय स्तर का नेता मानते थे। इसके साथ साथ वो ये भी चाहते थे कि उनके बेटे को एक बार फिर ऊंचाहार से टिकट दिया जाए। जब यह तय हो गया कि बीजेपी ना तो उनके बेटे को टिकट देगी और ना ही उन्हें पडरौना से टिकट देगी, तो पांच साल सत्ता भोगने के बाद मौर्य के अंदर का क्रांतिकारी जाग गया। उन्होंने फैसला किया कि वो समाजवादी पार्टी ज्वाइन करेंगे। उन्हें उम्मीद थी कि सपा उन्हें पडरौना से और उनके बेटे को ऊंचाहार से विधानसभा का टिकट देगी। लेकिन शायद अखिलेश को भी मौर्य की राजनीतिक हैसियत की सही जानकारी मिल चुकी थी, इसीलिए अखिलेश ने 2022 में ना तो मौर्य के बेटे को ऊंचाहार से टिकट दिया और ना ही मौर्य को पडरौना से टिकट दिया। मौर्य को सपा ने टिकट दिया कुशीनगर की ही फाजिल नगर सीट से और मौर्य वहां से भी बुरी तरह विधानसभा का चुनाव हार बैठे। 2022 में मौर्य की जमीनी हकीकत सभी के सामने आ चुकी थी। न सिर्फ बीजेपी बल्कि एसपी भी साबित कर चुकी थी कि मौर्य पडरौना के लोगों के दिल से उतर चुके हैं, लेकिन मौर्य ने कभी भी इस सच्चाई को स्वीकार नहीं किया। 2022 में मौर्य की सारी राजनीतिक चतुराई धरी की धरी तब रह गई जब ना तो वो खुद जीत पाए और ना उनकी पार्टी चुनाव जीत पाई और मौर्य के बेटे को तो अखिलेश ने टिकट दिया ही नहीं था। यहाँ यह ध्यान रखना जरूरी है कि जिस बीएसपी और बीजेपी को छोड़ते वक्त मौर्य ने तरह-तरह के आरोप लगाए, उन्हीं दोनों पार्टियों ने उनके बेटे और बेटी को विधानसभा और लोकसभा चुनाव लड़ने का मौका दिया, जो मौका अखिलेश ने कभी नहीं दिया। हाँ, अखिलेश ने उन्हें 2022 का चुनाव हारने के बावजूद विधान परिषद का सदस्य जरूर बनाया, लेकिन अहंकार और गलतफहमी के भारी शिकार मौर्य ने विधान परिषद की सदस्यता से भी इस्तीफा दे दिया। आज की तारीख में swami prasad Maurya आरएसएसपी नाम की पार्टी में हैं। उनके बेटे के नाम कई चुनाव हारने का रिकॉर्ड है और उनकी बेटी को 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी से टिकट मिलने की उम्मीद ना के बराबर है। इस परिवार के लिए बीएसपी, बीजेपी और समाजवादी पार्टी के रास्ते लगभग बंद हैं। केवल कांग्रेस एक ऐसी पार्टी है जहां मौर्य जा सकते हैं, लेकिन कांग्रेस में जाने के बाद मौर्य को केवल एक चीज मिल सकती है और वो है चुनावी हार। तो पूरे मौर्य परिवार की राजनीति खत्म समझिए।